अबिएवान वेलकम बेक टू फामेसिग इंडिया मेडिसेंस आज की इस वीडियो में हम पेंटो सेक्ट 40 mg टाबलेट के बारे में पूरा डिटेल में जानेंगे कि इसका कॉमपोजिशन क्या होता है काम कैसे करता है कहा कहा पर इस्तिमाल कर सकते हैं कैसे इस्तिमाल करना चाह इन्हें प्रमुक बिंदो पर हम बात करेंगे अब से पहले से कॉमपोजिशन की बात करते हैं तो जो पेंटो सेक 40 mg टाबलेट है यह बना हुआ है पेंटो प्राजोल से अब बात करते हैं कि यह काम कैसे करेगा जो पेंटो प्राजोल होता है यह एक प्रोटोन पंप पेंटो प्राजोल है उसके एक्षन को रोकता है सप्रेस करता है और साधी साथ जो फाइनल प्रोडक्शन होती है एसिड की यह उसको भी रोकता है जिसकी वजह से आज़िड हमारा नौर्मल रहता है स्टरमक के अंदर अब बात करते हैं कि इसे हम इस्तिमाल कहा कहां पर कर सकते हैं हर्ड बन में इस्तिमाल किया जा सकता है यानि कि पेट की जलन में जब हमें difficulty होती है swallowing में यानि की चीजों को निगलने में सटकने में दिक्कत होती है तब इस्तिमाल कर सकते हैं acid reflux में अमल प्रतिवाहजी से कहते हैं यानि कि जब acid बहुत जादा बनता है हमारे stomach में तो वो उपर तक आने लगता है जैसे कहते हैं कि खटी-खटी डगारे आ रही है उस condition में भी दिया जा सकता है और ये हमें ulcer से भी बचाता है यानि कि पेट में छाले और जो आतों में छाले हो जाते हैं ये उन से भी बचाता है अब बात क करते हैं कि इसे इस्तमाल कैसे करना चाहिए तो इसकी दिन में एक बार एक tablet लेनी होती है जानी कि जो इसकी dose है वो once in a day है ठीक है या फिर जो डॉक्टर आपको dose बताएगा उसके अनुसार आपको इसकी dose रखनी होती है अब बात करते हैं कि साफधानी क्या बरतनी चाहिए जब भी आप इस दवा का इस्तमाल करेंगे तो आपको इसका label अच्छे से पढ़ लेना है ठंडी और सुखी जगा पर रखना है कभी भी sunlight से exposed नहीं करना है जो dose डॉक्टर आपको बताएगा उससे ज़्यादा dose नहीं लेनी है और जब आप इस दवा का सेवन करेंगे तो आ झाल